हेलो एकलास जैसे कि आपको मालू मैं डेली सुभे आट बजे मने टो सटेड़े अपना एक इंपॉर्टन सेस्षिन होता है जहाब आप आम लोग कवर करते हैं इंपॉर्टन करें टफेर जहाब आप आप लोग सुभे पाद बजय जो जो इंपॉर्टन न्यूज पेपर आते लाइब जरूरी होते हैं अगर आप कही पर कोई पर प्रेपर के प्रिया मेंस की तो आपको सब जगह पर आपको जो है इस वह सारे अर्टिकल से जो की देखने को मिलेंगे तो हमेशा की तरह दोस्तो यहीं एक्साइज अपनी देख लेते हैं पहले तो कि अपन जो है क्या-क् तो देखोगे तो आज आपने पास 12-13 टोटल आर्टिकल है जो कि आने वाले 35-40 मिनिट के अब लोग कवर करने वाले हैं एक बात और कि कल है सटेडे कल अपनी क्लास है जो कि नहीं ओ पाएगी क्योंकि मैं कल नौट इजयपूर तो कोशिश करेंगे Saturday की class Sunday को cover कर लें आतो है ना और अगर मैं Sunday को नहीं आपा है तो फिर Monday को तो अपन को करना ही है ठीक है तो Monday को हम लोग cover कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है दो तिन दिन का Saturday Sunday को वैसे भी बहुत कम news है जोकी होती है चलो ठीक है आपको अगर इस class की PDF चाहिए तो class 24 पर मिल जाएगी साथ में इंडिया के सारे exam के courses भी आपको मिल जाएंगे किसी भी exam के तैयारी करनी है को CTAT है ALP का है कोई RS का exam है आपका RPSC के कोई exam है है ना यूजिस से net अगर आपको करना है set assistant professor की तैयारी करनी है तो आप GRF Adda application जो की download कर सकते है ठीक है चलिए साथ में skill 24 को download करना मत भूलेगा क्योंकि आप job भी जो है वो पा सकते हैं ताकि अपने पढ़ाई को sponsor कर सके बहुत बच्चों की problem आती है कि सर क्या से करें आप क्या कुछ job करनी है तो job करने के लिए कुछ आना चाहिए पहले आपको कोई skill आने चाहिए तो वह skill आप यहां से लिखते हैं if everyone is happy with you then surely you have made many compromises in your life if you are happy with everyone surely you have ignored many faults of others देखो एक बहुत अच्छी बात यहां पर बोली गई है कि अगर आप से ना बहुत ही लोग मतलब आप से सभी लोग खुश हैं तो याने कि आपने कहने के compromise किया है क्योंकि ऐसा तो possible ही नहीं है कि आपका हर एक step हर एक इंसान को खुश कर दें ऐसा possible ही नहीं है इस दुनिया में मात्मा कांदी भी बात बोला करते थे कि सबसे पहले जब आप कोशिश करते हो हर आत्मी को कुछ रखने की कोशिश कर रहे हूं इसका मतलब क्या है कि आप लोगों से खुश हो तो इसका मतलब आपने लोगों की फॉल्ट को जो है वो क्या किया है इग्नोर करना चालू किया है यह ज्यादा बेटर तरीका है क्योंकि हर इंसान में कम्या होती है दुनिया में ऐसा क्या चाहता हूँ तो यह आपकी प्रॉब्लम में यह आप चाहते हूँ यह उसकी प्रॉब्लम नहीं है ये have the day सबकी जिंदगी अपनी अपनी होती है हर इंसान को अपने अपने तरीके से जीने का पूरा अधिकार होता है तो अगर यह आप चाहते हो कि अगला ऐसा रियक् तो यह आपकी problem हैं साभने वाले के नहीं है तो यह expectation कर ना बंद कर दो और यह expectation जुआ आपको पसंद है वो तो बिलकुली बंद कर दो, क्योंकि इह Dimately करेगा उसको क्या करना है क्या नहीं करना है, जिन्देकी में कैसे जीना है उसको famous होना है कि उसको नहीं होना है, उसको आम इंसान रहना है, यह वो decide करेगा, तो आपको लोगों की गलतियों को ignore करना सीखना चाहिए, जब आप ignore करना सीखने की कोशिश करोगे न, तब आप सब लोगों से खुश रहोगे, आपको सब लोगों की खुश करने की जरूति करने की कोचिश करते हैं और इससे परिशानी भी होती है चलिए नेक्स बात करते हैं आज के फ्रेंट पेच की सबसे पहले तो यहां पर पुलिस ने बोला कि दंते वाड़ा के अंदर जो मोस्ट अटाइक हुआ है ना वहां पर दो तिन पहले उन्होंने जो आई-ई-डी है व बस्तर यह पूरा जो रीजन है इस वाले रीजन के अंदर यहां पर सेंटल गौर्णमेंट ने डो पोस्टल उन्यों को डी रिकर गनाईज जो की कर दिया है ना चलिए इसके अलावा यहां पर पीस जो बॉर्डर के ओपर है वो चाइना के ओपर डिपेंडनेंट है ऐसा द आपको मालूम हूगा कि अभी मन की बा 마음 का 100 एपिसोट इस जो की फीचर होने वाला है और इसी वाज़े से 100 जो 11 कि रहा है बहुत सारी किताब हैं जोकि अपने पढ़ हो की बच्च्पन में मुझे नी पता कि आपने कभी कॉमेक्ष पढ़िये की नी कर डिकिन बहुत ही जबर्दस्त तरीका था बच्छ्पन में लणिंग करने का कॉमेक्स लोग जो है comics लेगे आता थे rent के ऊपर books आते थी छोटी-छोटी पतले-पतले सी तो summer vacation के अंदर तो यही काम हुआ करता था मेरे भी पड़ो उसमें घर के पास में bookstore हुआ करता था जो कि rent पर दिया करता था comics के book तो कोशिची होती थी कि 2-3 पेस तो क्या खड़े-खड़े ही पढ़ लो ऐसा लगता था कि rent दिये विनाई काम चला लो मदलम काफी आती थी बहुत सारी जाजा चौधरी इसे लेकर बहुत सारी comics से जो क्या आया करती थी तो उसके अंदर जो सबसे बड़े प्लेयर है जिनको Walt Disney of India कहते है जैसे कि पूरी दुनिया को Walt Disney ने जो है वो एक कार्टून सा और ये सब दुनिया में दिखाए हैं उसी तरीके से इंडिया में Walt Disney of Walt Disney of India जो माने जाते हैं वो आनंद पाई माने जाते हैं आनंद पाई वो परशन है जिन्होंने एक बाद जो है उन्होंने ये कंपनिये जो कि स्टार्ट करी ती अमर्ड चित्र कर था गी और बहुत पहले 1960s के टाइम पे मुंबई में स्टार्ट करी थी और उसके बाद में उन्होंने इंडिया के जो तो फिर उन्हें सुचाए एक काम करते हैं बच्चों के लिए जो है उनको अवेडनेस रहे इसलिए नई तरीके के बुक्स भी निकालते हैं जो कि हमारे स्टॉरिकल कल्चर सिंग्निफिकेंस के बारे में भी थोड़ी बात करें तो उन्होंने हर चीज के बारे में इंडिया क एस्टरी के बारे में बहुत सारी कितावें जो की बनाई हैं कॉमिक्स के तवर करते हैं तो अभी जो है अमार्च चत्र का था कॉमिक मूग जो है वो कई सारे लोग और मनकी बात को भी पब्लिक हैоловी है हना कई सारा मरा एकॉनिक हेरिटेज साइट से जैसे कि रैट फोड है कुनाथ संग पेंपल है यह सब जो है इसके अंदर किया जाएगा और थर्टी अप्रिल को यह सौवा एपिसोड है जो कि टेलिकास किया जा रहा है और ऐसा भी बोला जा रहा है कि बहुत सारी फेमस बुक से इनों निकाल लिया लेकिन बस हम लोग नाम ही सुनते हैं में कभी इसके बारे में पीछे का तो पता है नी चला है इन सब के फिर्म को इंडियन वर्जन के अंदर रिलीस करना चालू किया क्रिष्णा करके भी एक कॉमिक है जो कि इनके दुवार रिलीज करें इनको बोलता है यह वो पर्स है उन्मी सो नुर्टिस में का जन्वा दोसार ग्यारा में की देथ हुई वाल डिजनी ऑफ इंडि कोई सवाल है जो कि पूछा जा सकता है अब क्या पॉस्यूबिटी है जो कि मन की बात के ओपर सवाल है जो कि बन सकता है एक्जाम में एक तो यह पूछ सकता है कि बताइए कब जो है इसकी शुरुवात है जो की हुई थी फॉर्स्ट मन की बात का जो प्रोग्राम है वो कब ब्राटकास्ट है जो की किया गया था आप से पहला यह सवाल तो रेडियो के आउट्रीज प्रोग्राम का यह पार्ट है जो की माना जाता देखो क्या होता अपनी आवाज पहुचाने के बहुत तरीके होते हैं है जैसे कि यूटूब भी एक तरीका है और सोचल मीडिया करते थे डर लगा करते था उनको न्यूस्पेपर से ही कि कोई जो है इन फैक्ट जो पहला न्यूस्पेपर होता बैंगॉल गैजट विलियम जोन्स के दुवारा उन्होंने भी कुछ बिटिसें से खिलाब चाप दिया था उनको भी बैन कर दिया था मतलब बिटिश का अग बात पुचाने के लिए क्योंकि 65% आज भी हमारा ग्रामीन भारत है गाओं के अंदर आज भी रेडियो चलता है और वहां पर हमारे जो दूर दर्शन ये जो डीडी के जो है ना आकाश्वानी रेडियो ये आज भी बहुत चलते हैं बहुत लोग देखते हैं सुनते भी है है ना तो ये भी एक तरीका है इसी प्रकार से जो आपके ये हैं टीवी चैनल से वहां से भी बात पुचाने के तरीका है वो तरीका बहुत ही खराब हो चुका है क्योंकि वहां पर लडाईयां जादा होती है बातचीत कम होती है तो वो तरीका बहुत distorted हो चुका है इसलिए लोग जाकते जाधा वहां पर prefer कर था नहीं अपनी बात पहुछाना क्योंकि बात पहुंसजाना जाधा जगड़ा जाधा करना होता है वहां पर तो यह अलग-अलग माध्यम होते हैं, तो PM Modi ने जो है वो रेडियो प्रोग्राम में जो की चुना था, ये इसकी शुरुवात विजय दश्मी को हुई थी 3 अक्टूबर 2014 को, 2 अक्टूबर 2 नवंबर, ये दो डिट डान रखने हैं आपको 2014 की, साथ में ये भी पूछेंगे कि जो इस बार 100 session होगा ना, उसके अंदर क्या बात है, जो की करी गई है, उसमें क्या होगा कि PM Modi कई लोगो के बारे में बात करेंगे, या कोई योजना के बारे में बात करेंगे, तो उसको भी highlight है जो की exam में किया जा सकता है, कि बताइए इस से संबंदिद, इस तो जब तीस तरह को होगा तो हम लोग 1 तरह को जो है देखेंगे कि क्या क्या चीज़ों के बारे मैं बात करी गई है तो इसको भी हम लोग युक्तव देख लिंगे यह लौक से हैं पर वापस आते हैं लाइन से जाएंगे बहुत हैं स्कूल बच्चे में चाहाafe को आए संधक्स अंदर नया साविया bench करे गई क्या होता है कि हमारे देश में 80% ऐसे एरिया जहां पर हायर मेडिकल सुविधाएं अवेलेबल ही नहीं है यानि कि मालों सर्जरी करना है कुछ ऐसे अगर कुछ हायर मेडिकल सेवाएं की जरूत है ना तो 80% एरिया के आसपास कुछ भी नहीं है ऐसा तो उनको दूसरी जगे पर जाना पड़ता है दो गंटे चार गंटे च्छे गंटे की दूरी पर अब रोड से जाते हैं तो इतनी क्रिटिकल सिच्वेशन होती है कि बंदा अगर अपनी प्रॉब्लम से नहीं होए तो जो गाड़ी भगा रहा है वो के एक्सेंट करके वो जरूर पहले उपर पहु है ना उस आदमी के जो अंदर होगा उसके एक एक मिनट बहुत कीमती होता है ऐपर कई बार तो ईससे बचने के लिए क्लिए क्या की आज सकता है अगर जल्दी किसी को एड लिफ्ट करके जल्दी ऑस्पिटल पहुचा नहीं तो एक एर एंबुलम से जो की तरीका होता है यह ने बाहर की घंट्र में तो 24 गंट गुंते रहते हैं 4-500 शेर के उपर okay जैसे लंडन देखोगे आप वियेन आ देखोगे पैरिंज देखोगे तो वहां तो आपको अविलिबल है जो कि हो जाएगी और नमर अमर भी या पर दे रखें अब देखो इस तरीके की सुईधा है जो है वो और भी राज्यम है जैसे कि सबसे पहले जो इसकी सुईधा है साउथ इंडिया में वो करनाटका के अंदर करी गई थी यदुरप्पा सरकार के जो कि क्या था एक जर्मन आइसोलेशन पॉड है उन्होंने ट्रंक सबसा है वजलिटी है जो कि मिलकर अविलेबल करवाई थी क्योंकि रोड के ओपर क्या हैवी ट्राफिक होता है अब बॉंबे दिल्ली बैंगलॉर ऐसे शेरों के अंदर अगर कोई सोच ले कि मैं बहुत जादा है क्योंकि 80% जो हमारा एरिया है ना वहां पर हायर मेडिकल सेंटर के अवलिबरेटी नहीं हो पाती है ओके इसलिए बोला जाता है कि एर अबुलेंस है जो कि इसके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि टाइम कम हो जाता है यह लिफ्ट आप बहुत अच्छे त प्रूब हुई थी चलो ठीक है आगे बात करें पेस्ट नम्मर 18 की तो यहां पर हम लोग बात करेंगे दोस्तों कॉर सिंग के बारे में देखो भी कॉर सिंग जी है वो इकमातर से भारती बॉक्सर जोन्होंने उनीस स्वस्ती के अंदर मोहमद अली से जो है वो हमारे इंडिया के तो अभी उनकी देथ हो गई है 1982 के अंदर नियू दिल्ली के अंदर जो एशन गेम्स के अंदर इन्होंने गोल्ड मेडल है जो की हासिल क्या था ठीक है 48-49 में पंजाब इनका जन्वा सेवंटीफोर की एज में कुरुक्षेक्तरामीन की देथ हो यह कल औ दिल्ली में हुए थे थे और उसके बाद इन्दर इंडिया में हुए तो वहां पर जिता है और जीता तो काफी इन्होंने लोगों कोचिंग भी दिया धराबाद के नेशनली चैंपेंशिब 27 के अंदर उन्हें टीम को कोच किया था पंजाब पुलिस की आर्मी की टीम को कोच किया है काफिस जबरदस्त हमारे बॉक्सर थे जिनके अभी देट हो गई है चलिए ठीके ठीके एक बच्चा बोल रहा है कि सर UP में अगर एर एंबुलेंस आ गया तो ऊपर वाले इसका मिस्यूज ही करेंगे UP वाले को क्यों मिस्यूज करेंगे यहां पे आपको मालूम है कि पर बताया गया है काफी बड़ा आर्टिकल है चलो यहां पे बात करेंगे देखो अभी क्या हो गया कि आपने देखा होगा कि जितने भी ऐसे crime scene होते है वहाँ पर forensic team तुरन पहुंचती है और forensic team का cases बहुत बढ़ गए है ऐसा क्यों हुआ है कि आज की time पर बात बात पर कई जगा पर murder के ओपर forensic team जा के अपने evidences collect करती है तो mysteries को reveal करने के अंदर, unreveal करने के अंदर forensic team का बहुत बढ़ा रूल होता है अगर आप कोई भी ऐसा future में degree course या diploma course forensic का करते हो ना forensic science का करते हो तो इसका बहुत scope है क्यों होता क्या है देखो कि कोई भी crime होता है न तो अगर police के पास evidences नहीं है तो police जो है अपनी report का, जो final report होती वो अच्छी नहीं बना पाएगी कई बार लोग पैसे भी खला देते हैं, कोई बहुत अगर बड़ा case होता है high profile का तो भी police अपने high profile के final report है जो कि इतनी तकली नहीं बनाती है अब जब report ही नहीं बनेगी तो वकील लड़ेगा कैसे, सरकारी वकील सरकारी वकील के पास लड़ने के लिए कुछ ही नहीं evidences तो court के अंदर जो है, वो आदमी बरी हो जाता है दो तरीके से, एक तो police को ने कोशिश तो पूरी कर ली लेकिन फिर भी evidences नहीं बनेगी, तो lack of evidence के वज़े से court से बरी हो जाएगा second, हो सकता है कि वहाँ पे कोई बहुत high profile case हो है ना, उसके अंदर भी police ने weak बनाती report तो बिचारा वकील, सरकार वकील के पास, सरकारी वकील अगर चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता, है ना, तो फिर वो case आर जाता है और lack of evidences से बरी हो जाते हैं कई लोग ऐसे होते हैं, आपने देखा होगा आप बारूं में पड़ा होगा, ठीक है अब क्या होता है कि जितना जादा evidence होंगे, उतना ही police का case मजबूत होगा और उतना ही court में उसको सजा दिलाने में police को मदद मिलती है, तो इसलिए जो hype, इसलिए कि ऐसे कोई भी cases, जिनमें 6 साल से जादा की सजा है, वहाँ पे compulsory कर दिया गया है कि आपको forensic report तो लगाने ही पड़ेगी, इससे क्या हो जाएगा कि जादा लोगों को जो है, police को जादा evidence मिल जाएगे, जादा evidence हो जाएगे तो court के अंदर prove करने में मदद मिलेगी तो जो भी ऐसे offenses है, जिनके अंदर punishment 6 साल से जादा का है, उनको scientific test में put करना compulsory है जो की हो गया है समझ गए, इसलिए अगर आप देखोगे तो ये graph 2007 के, 2007 थे forensic के cases 2016 में, अभी बढ़के 8500 से भी जादा है जो की 2022 में हुए है जो की है आज की टाइम पर काम में लिए जा रहे है, currently जो lab है, उनके पास 6 टीम है और ये 6 range में काम करती है दिल्ली पुलिस के साथ में, 15 टीम, 15 district के अंदर जल्दी और बनाने वाले है तो अगर आप देखोगे तो crime scene के लिए इनके पास एक management division होती है, 24-7 काम करते है duty होती है officer की, वो crime scene को ये बारे में पुरा लिखता है, फिर जो आपके officer उनके permission मिलती है, फिर team जाती है और फिर वाँ पर छोड़े-छोड़े चीजों को क्या करती है, है ना, देखा होगा आपने वो CID के अंदर एक forensic team जाती है, फिर वो collect करती है sample तो sample कुछ भी हो सकते हैं, बहुत ही minute-minute, अगर मालों कहीं पर crime scene हुआ और एक blood का टुकड़ा भी गिर गया ना, तो forensic team सब कुछ बता जाती है बंदा कितने साल का था, बंदा कैसे हो सकता है, पूरा उसका जो है, एक study है जो की होगे, उसका पूरा data निकल के आ जाता है लड़का है की लड़की है, सब चीजें पता लग जाती है, तो blood, semen है, clothes है, saliva वाले, bullet है, bones है, कोई लकड़ी के ओपर हाथ रखे हुए, है ना, semen है, किसी का पसीना है, कुछ भी वतलब ऐसा fingerprint है, fiber, बाल हो गया, paint, glass, कुछ किसी के ओपर भी रखावा है, तो यह सारे evidences ज जो की collect होते हैं, ठीक है, तो forensic text जो की mandatory कर दे गया है, 6 साल से जादा punishment के ओपर है, crime scenes हो गए, documents, chemistry, toxicology, biology, DNA, यह सारी के सारी photo है, जो की इसके अंदर खेंची जाती है, और उसको study करी जाती है, ठीक है, इस तरीके से, hopefully, समझ में आगया होगा, चलिए, ठीक है, आगे बात करता है, जो की है, यहाँ पर दोस्तों, अमिशा जी का statement आया, क्योंकि इन्होंने कल रिसेंटली जो है, बहुत अच्छा इनिशेटिव लाँच होए, देखो, Union Home Minister and Corporation Minister, अमिशा ने भी जो है, वर्ल्ड का फोस्त, Nano DAP है, जो की launch किया है, Nano DAP, द उसके वज़े से, और वो जितना महंगा आता है, उससे double महंगा होता है, इंटरनेशनल मार्केट में, तो सरकार क्या करती है, subsidy देती है, समझ गए, मैं आपको थोड़ा सा बतायता हूं, देखो, अगर माल लिजे fertilizer 100 रुपे का आया, इंपोर्ट करवाने पे, तो सरकार 100 रुपे का सरकार का इसमें लॉस होता है, तो सरकार subsidy हर साल बजेट में गोशित करती है, तो 19-20 के अंदर 0.81 trillion रुपी था, अब आप देखोगे, तो 22-23 के अंदर expected है कि 2 trillion रुपी, दो अरब रुपे जो है, वो यहां पर देखने को मिल रहे है, जो subsidy के अंदर है, तो सरका FCO, ओके जो fertilizer corporation है, उनके दुवारा जो है, उन्होंने क्या किया है, कि liquid है जो की बना दिया है fertilizer का, यहां पर ही, और छोटे-छोटे से डब्बे बना दिया है, अगर आप एक बोरी काम में लोगे ना पूरी, यह देखो, एक बोरी ले लो, और एक आप bottle ले लो, दोनों बरा अबर जो है, सिर्फ आदा लीटर है, जो की नैनो का DAP होगा, जो की 500-600 रुपी की bottle है, बड़ी हो गया ना, आपके fertilizer भी कम एड हुए, chemical substances भी कम एड हुए, utility भी पूरी हो गई, तो इसलिए पहले तो DAP, यूरिया को लांच किया गया था, पहले तो यूरिया, अब जो है यूरिया को लांच किया गया, तीसरा जो है, वो MOP को लांच करेंगे, यह तीन तरीके की fertilizer है, जो की काम में लिया जाते है, है ना, ठीक है, पुटाश मोलते है इसको, पुटाश, तो पहले तो यूरिया लांच हुआ, फिर DAP लांच हो गया, तो यह अब बचावाज क्या ह है, अब पुटाश बचावा है, उसको भी बना दिया, जल्दी काम में लिया जाएगा, तो nitrogen और phosphate की जो भी soil में कमी है, तो इक nano fertilizer है, जो की liquid के तौर पे लांच किया गया है, समझ गया है, इतनी सी बात आपको यहां पर दान रखने है, 500 बोटल की प्राइस, 6 रुपए जो fertilizer का जो import bill है, वो 2.2 lakh करूड का है, 2 lakh करूड रुपए का 2022 ते इसका है, जो कि estimated किया गया है, है ना, हम लोग काफी produce करते हैं, तो अब हम लोग चा रहे हैं कि यहीं पर हम लोग लोग लाखो लिटर्स की bottle है, जो की बना ले, ताकि import bill है, जो की कम हो जाए, समझ गए वेरी होफिली आपको समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट है, इंडिया की फॉर्स राफिल पाइलिट, इंडिन एरफोर्स की टीम की मेंबर है, जो की फ्रांस में दिल में पार्टिसिपेट करने वाली है, ना में दोस्तो, क्या शिवांगी सिंग, फ्लाइट लेटिन शिवांगी स फ्रांस के अंदर, फॉर्स टाइम है, जो की इंडिया ने अपने राइफिल फाइटर्स को बेजे है, चार राइफिल फाइटर्स बेजे है, C-17 ग्लोब मास्टर है, वो बेजा है, है ना और भी रिफ्यूलर है, उनको बेजावाय है, ऐसे करके हमारे तोटल मिला के 165 जा रहा है, चलो, ठीक है दान रखेगा, गोल्डन एरो करके स्कॉर्डरन का नाम है, जो की अंबाला के अंदर राफेल की बनाए गई है, इंडिया एंड एफ्टे, एफ्टे क्या है, ये उरोपियन फ्री ट्रेड अस्टोसियेशन है, देखो क्या है कि काफी सालों से है न एरोपियन फ्री ट्रेड अस्टोसियेशन है जो की बना ली, कि वह वापस से हमारा डिसकॉशन है जो की स्टार्ट करें कि कैसे ट्रेड एन एकनोमिक पार्टेशिप अग्रिमेंट है जो की आगे बढ़ाया, जा सकता है दोनों ही देशों के बीच में या जोनों गुरुप के बीच में, बाइलेक्टरल ट्रेड और एकनोमिक्स को कैसे बहतर किया जा सकता है, समान को लेके जाना, आना, यह सब अच्छा हो जाए, तो 1960 के अंदर जो को सबसे पहले है न, यह एक इंटल गवर्नमेंटल और्गनाजिशन है, इसके में आप देख सकते हो, आइसलेंड हो गया, नौर्वेज, स्विजलेंग्ट और इसके मेंबर है, तो आप से पूछेंगे कि EFTA जो है, इसके अंदर कौन से कंट्रिस इसके मेंबर है, तो चारी कंट्रिस है, साथ में बनाता ध्यानरकी का स्टॉक हम कन्वेंशन से, इंडिया के साथ में डिसक्रेशन है, जो क आप कहां पर कौन कौन से कंट्रिस है, चलिए, ठीक है, यह तो बाकी तो कुछ खास नहीं, आगे बात करते हैं, महिला सम्मान सेविंग सेटिफिकेट अकाउंट को लेकर, तो जो हमारी WCD मंत्राले है न, उन्होंने रिसेंटली महिला सम्मान सेविंग सेटिफिकेट कि किसी भी पोस्ट ऑफिस में अकाउंट ओपन कर लो, महिला सम्मान सेविंग अकाउंट के तौर पे, हैना, चलिए, इसमें मिनिमम एक हजार और मैक्सिमम दो लाक रुपे है, साधे साथ परसंट एन्वली है, जो कि इसमें मिलेगा, कोई भी लिमिट इसमें, हैना, इन्म के लिए आपको साधे साथ आठ परसंट का इंटरस्ट है, जो कि मिलता है, तो अगर आपको कहीं पर ऐसी फिक्स्ट इंकम और एक दो सालों में अगर आपको साधे साथ परसंट चाहिए, तो नॉर्मली मिलती है नहीं मार्केट में, को के मीचुल फंड में आप लग पड़ी पैसे की पता लगा, उस दिन मार्केट डाउन है, तो उस दिन क्या है, फिर लॉस लग जाता है, तो जिनकी रिटेंशन क्यापसिटी होती है, जिनको जरूत नहीं है आज पैसा की, मालिजे 2-4-5 साल तक जरूत नहीं है, उनके लिए मीचुल फिन बहुत है, फोन पे एप्लिकेशन में जाओगे, वहाँ पर भी ऑप्शन मिल जाएगा, सब जगे मिल जाएगा, तो महिने के अगर आपके 5000 रुपर जा रहे हैं, तो हल साल में कितने हो रहे है, 60,000 रुपे हो रहे है, 60,000 रुपे का अगर आप देखोगे, तो आपको 10-12% रिटें हो जाएगा, आपके 2 साल बाद में, आपने 1,20,000 रुपे तो आपने दिये, और उसके बाद 12%, तो मतला compounding हो रहा है, तो वो जादा बहतर तरीका है, अगर आपको थोड़ा पैसा कमाना है, तो मतला, Einstein ने तो उसको दुनिया का 8th wonder है, जो कि कहा था, compounding के पावर को, कि compounding के जो पावर होती है, ओके, क्योंकि आपने, for example, 100 रुपे इंवेस्ट करें, अगले साल 112 रुपे हो गए, फिर अगले साल 112 का 12% होगा, समझ गए, फिर जो 144 आएगा, उसका भी 12% ही, compounding की पावर होती है, तो ये जो है, आपको market के अंदर देखने को मिलती है, लेकिन इसके अ आपको जरूरत है, उस दिन अगर किस्मत खराब हो, market डाउन रहा, तो problem हो जाएगी, है ना, चलो, ठीक है, तो इसलिए सरकार ने fixed, ताकि market driven ना रहे, सरकार ने इसलिए ये ये योजना लाउंच करी, क्योंकि सारे 7% की भी आपको इस दो साल में, ये जब भी जरूरत हो, आप निकाल सकते हो, 40% पैसा पहले साल में निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चलिए, और पहले close हो सकता है, तो किसी की death हो जाए, कोई बहुत ज़्यदा extreme ऐसी conditions हो जाए, जिसमें life threatening condition, जिसमें आपको निकालने के जरूरत पड़े, तो वहां पे भी निकाल सक होता है, तो वहां की history और Tamil की history जो है, उनको relate है, जो कि किया जा रहा है, जैसे कि काशी Tamil संगम जो है, कुछ time पहले किया गया था, north and south को correlate करने के लिए, तो काफी अच्छा response है, जो कि सरकार को देखने को मिला, तो इसलिए अभी गुजरात के साथ में, जो है, Tamil को वो attach कर र रहा है, ठीक है, सोमना, द्वारका, गुजरात, तमिलनाडो, हर जगे पर इसको किया जा रहा है, केदार्नाथ में भी करेंगे बाद में, है ना, चलो, ठीक है, एक बारत करके योजना है, जो कि 2015 में launch करेंगे तो, जिसमा हर एक राज्य को एक दूसरे राज्य के culture को exchange किया आगे बाद करते हैं, कोनाक संग टेंपल के बारे में, तो रिसेंटली एक petition है, जो कि उडिसा कोट के अंदर लगाए गई है, जिसमें challenge किया गया है, एक eligibility criteria के लिए, कि अगर किसी को कोनाक संग टेंपल के अंदर photographic करनी है, तो minimum आपको 10 वी पास है, जो कि होना पड़ेगा तो यह जो criteria set किया गया है, इसको challenge है, जो कि court के अंदर किया गया है, petition है, जो कि लगाए गई है, अब इसके अंदर होगा क्या नहीं होगा, वो तो भाई खैर court बताएगा, लेकिन यह news है, तो हमारे लिए ज़रूर ही है, कि हम लोग कोनाक संग टेंपल के बारे में जाने, उडिशा के पूरी के अंदर आपको देखने को मिलता है, इसको King Narsimha Dev Pratham के दुवारा दोस्तों बनाए गया था, 1244 के अंदर, बहुत ही फेमस टेंपल है, जब Britishers आते थे दूर से, तो बिलकुल बहुत ही amazing picturization है जो की हुआ करते तो वो लोग तो बिलकुल ही, Jagannath Puri और के अंदर भी इसको include है, जो की किया गया है, इसको सूर्य देवलाया भी कहा जाता है, क्योंकि सूर्य गॉड को जो ही dedicated है, architecture बहुत ही amazing है, कलिंगा architecture है इसका, soffit का ही एक solar रथ जो है वो भी बना रखा है, 24 wheels है उसमें, 6 horses के दुवारा उसको pull है, जो की किया जाता है, ठीक और कई सारे images, animals के, warriors के, horses के जो है वो बना रखाया है, बहुत ही beautiful site है मतलब, और normally जो है, जो temple बिल्ड किया गया है, वो एक kondylite rock से, उससे इसको बनाया गया है, अब जब उसके ओपर sunlight पढ़ती है और जब sunset हो रहा होता है तो एकदम black color का नजर आता है temple, थोड़ा बहुत यह February के अंदर मनाया जाता है, सांची के बारे में बात करेंगे, चलो तो सांची की बात करें, तो एक world heritage site तो है, आपको मालूमी है मद्यपरदेश में, तो इंडिया का first solar city है जो कि यह बनने वाली है, सांची के अंदर काफी अप्डेडेशन है जो की दोस्तों किया गया है इंडिया की first solar city है जो की बनाए जा रहे है, राइस्चन डिस्ट्रिक के अंदर located है, बैटवा रिवर के पास में देखने को मिलेगी, साची जो है एक religious place है, historical और archaeological significance है, और Buddhist monument है, जो की यहाँ पर देखने को मिलते हैं, साची स्थूपा बहुत ही famous है, पुरी दुनिया से लो उस तरीके से इसको बनाए गया था, अशुका ने जाने से पहले एक बहुत ही अच्छह काम यह करके गया था, अशुका कि सब पर रॉक पिलर्स और एडिक्स जो की बनाए गया था, जिस पर बहुत अच्छे ची बाते लिखे गया था, पता नहीं उनको पढ़ाय को नहीं लिखावा है वो सब देखो के ना बहुत ही अमेजिंग बाते करें गई यह 2000 साल सवा 2000 साल पहले बहुत अच्छी बाते करें लिखी गई है ठीक है चलिए आगे बात करते हैं साची स्थूपा के बारे में आपको बताई दिया है बाकी तो कुछ खास है नहीं आगे बात करें बाते हैं दू के बारे में ब्लेजिंग के बारे में आपको नए आइडियास दे नए मैथर्ड बताएं इन्वेशन को लोग तेल ब्लेजिंग जो कहते हैं वैसे दोस्तों मैरेट का मतलब होता है बहुत बढ़ी संख्या के अंदर जब कोई चीज देखने को मिले अनेंडे इसका मतलब जो बहुत ज़्यादा कोई अपने आप पर किसी चीज के उपर प्राउट करें उसको कहते हैं साथ में आपको पीडिएफ क्लास की क्लास 24 पर मिल जाएगी अप्लिकेशन पर सारे आपको कोर्सेज भी मिल जाएंगे जो भी आपको कोर्स करने हैं सारे एक्जाम जग कैसे मिल सकती है वो भी आपको बताया जाएगा पहला सवाल है आज का आपको बताना है कि operation कौन कौन से operation कहां कहां पर करवाए गया है चलिए operation मेत्री नेपाल के अंदर करवाए गया था संकट मोचन साउथ सुदैन में देव शक्ति जो है वो अफगानिस्तान में सही क्या हां ने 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 हुआ इसमें से अफगानिस्तन वा ओला आपरेशन देव शक्ति संकाट मोचन भी हुआ था संकट मोचन लेकर तरकी में किया गया था दो पर सही हो गया है से महें अचार एक तो यह है संकत बोचन साउठ सुधा्य डेवी शक्ति जो क्या गया था यह क्या तथा अफ्गांस्तान से यह b Cor analyst now झदर नेपाल संध्री नहीं सतंग है घ्कै तो 123 तो 3 तो चेहें दर सही पारा ओकशनल ittनि है साइब कावेरी होगा सुडायन वाला बाकि देव शक्ति देवी शक्ति अफगानिस्तान संकट मोचन साउसुदान मेत्री आपका नेपाल ध्यान रखी का इंपॉरेंट पर पूछते ही है कावेरी जो किया गया वह इंडिया और सुडायन के बीच में किया गया है हीट वेव की बात क चलिए साची स्थूपा को उनेस्को वल्ड रेटेज साइट है जो कि कब डिकलेर किया गया था अंसर क्या होगा 1989 में इसको किया गया एक बाराज श्रेश्ट बाराज इसकिम कब लाउंच करे गई इसको 2015 में करे गई तो भी आपका सही अंसर होगा तो यह था आज का आपक